नमस्कार दोस्तों, आपका Gyan Adhikar चैनल पर स्वागत है। रविवार का दिन हमारे जीवन में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। शायद ही ऐसा कोई होगा जो इस दिन को पसंद ना करता हो। इस दिन का इंतज़ार तो सभी को होता है, बच्चों से लेकर बूढ़ों तक। ज़्यादातर देशों में, जिसमें भारत भी शामिल है, जहां Sunday को ही छुट्टी होती है, जहां इस दिन स्कूल, कॉलेज, गवर्नमेंट ऑफिस बंद रहते हैं। Sunday आते ही हमारे चेहरे पर एक मुस्कान और सुकून दिखने लगता है। आराम, मौज मस्ती करने का मौका मिलता है। पर क्या कभी आपने इस बात पर गौर किया है कि क्यों Sunday को ही छुट्टी होती है, बाकी दिन क्यों नहीं होती? आइए आज जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे क्या कारण है। धार्मिक मान्यताओं की बात करें तो हिंदू धर्म के अनुसार रविवार हफ्ते का पहला दिन सूर्य का वार होता है। इस दिन पूजा पाठ, ध्यान करने से पूरा सप्ताह मंगलमय और मन को शांति मिलती है और कामों में सफलता मिलती है। वहीं अंग्रेज़ों की ऐसी धारणा है कि ईश्वर ने सिर्फ छः दिन ही बनाए हैं और सातवां दिन आराम करने का होता है। इंग्लिश कैलेंडर के अनुसार रविवार सप्ताह का आखिरी दिन होता है, इसलिए Sunday को ही छुट्टी दी जाती है। आइए दोस्तों, इसका इतिहास भी थोड़ा समझ लेते हैं। सन 1843 में अंग्रेज के गवर्नर जनरल ने सबसे पहले इस आदेश को जारी किया था। रविवार को छुट्टी का प्रस्ताव सबसे पहले ब्रिटेन के स्कूल में पारित किया गया ताकि बच्चे छुट्टी के दिन कुछ क्रिएटिव काम करें, ताकि लोगों को काम से शारीरिक और मानसिक आराम मिल सके। आप सभी जानते हैं कि भारत अंग्रेज़ों का गुलाम रहा है, इसलिए गुलामी के समय मजदूरों को सातों दिन काम करना पड़ता था, इसलिए उनकी हालत बहुत ख़राब हो जाती थी। इसके खिलाफ सन अठारह सौ सत्तावन में मजदूरों के नेता नारायण मेघाजी लोखंडे ने मजदूरों के लिए आवाज़ उठाई थी कि एक दिन सप्ताह का छुट्टी का होना चाहिए। उनके इस प्रयासों की सफलता 1890 को मिली, जब अंग्रेजी हुकूमत ने रविवार का दिन छुट्टी के लिए घोषित किया। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन के अनुसार सप्ताह का आखिरी दिन रविवार होगा। इस दिन कॉमन छुट्टी होगी। इस बात को सन 1986 में मान्यता दी गई थी। कुछ देशों में शुक्रवार की छुट्टी होती है। ऐसा ज़्यादातर मुस्लिम देशों में होता है, क्योंकि वहाँ शुक्रवार को इबादत का दिन माना जाता है, इसलिए वहाँ रविवार की जगह शुक्रवार की छुट्टी होती है।
अब आप समझ गए होंगे कि Sunday को क्यों छुट्टी होती है। आप इस वीडियो को किस दिन देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। आशा है कि आप लोगों को ये जानकारी पसंद आई होगी। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। इसी तरह महत्वपूर्ण जानकारी के लिए Gyan Adhikar चैनल के साथ जुड़े रहिए और इस वीडियो को अपने दोस्त रिश्तेदारों के साथ शेयर ज़रूर करें। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Gyan Adhikar, ज्ञान करे सपना साकार।